हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का dls news चैनल पर एक बार फिर से। तो आज तारीख हो गई 3 जुलाई 2021, दिन शनिवार, और बात करेंगे आज के मुख्य समाचार और today breaking news के इस अपडेट वीडियो में। नजर डालते हैं देश भर की तमाम बड़ी खबरों पर। 50 बड़ी ही महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालेंगे, सो इस वीडियो को ध्यान से एकदम पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा मेरे साथ। सीधे बात करें पहली खबर की तो देखिए, LIC ने यानी कि लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ने एक नया प्लान लॉन्च किया जिसका नाम है Saral Pension प्लान, और इसमें आपको सिर्फ एक ही बार पैसा जमा करना है और उसके बाद आपको जिंदगी भर पेंशन मिलती रहेगी। दरअसल LIC की ये योजना इमीडिएट यूनिटी प्लान है, मतलब ये कि पॉलिसी लेते ही आपको पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। अब आपकी चॉइस होगी कि आप पेंशन हर महीने लेना चाहते हैं या तिमाही यानी कि तीन महीने में लेना चाहते हैं या छह महीने में या साल भर में, जो कुछ भी है। अब यहाँ पर जो सरल पेंशन योजना में अगर आप प्लान लेते हो तो इस प्लान में न्यूनतम एक साल में बारह हजार रूपए जमा कराना आपको जरूरी होगा, ठीक है ना। कहने का मतलब एक मुश्त राशि एक बार आप जैसे कि पचास हजार जमा करा दिए, फिर आपको लाइफ टाइम कुछ सात सौ रुपए, हजार रुपए जो भी आपको प्लान के अकॉर्डिंग है वो पेंशन मिलती रहेगी। तो ये इस तरह का नया प्लान LIC ने लॉन्च किया, ठीक है ना। और बाकी LIC को लेकर देखिए दोस्तों, IPO से पहले सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है, चेयरमैन की रिटायरमेंट उम्र को बढ़ाकर बासठ साल कर दिया। सरकार ने LIC chairman की रिटायरमेंट एज को पहले साठ साल थी, उसको बढ़ाकर बासठ कर दिया। ओके, अगली बड़ी खबर देखिए दोस्तों, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम राजस्थान राज्य में जयपुर में बनाया जाएगा। इस स्टेडियम की पिछहत्तर हजार दर्शकों की क्षमता होगी और इस बड़े प्रोजेक्ट के लिए जेडीए ने राजस्थान क्रिकेट अकादमी को 40 हेक्टेयर जमीन की लीज भी डीड दी है। मोटेरा के बाद देश का ये दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम होगा और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम होगा ये क्रिकेट स्टेडियम, जो कि अभी हाल ही में जो गुजरात के अहमदाबाद में मोटेरा स्टेडियम बना था, उसके बाद अब ये राजस्थान में क्रिकेट अकादमी जयपुर में बड़ा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है। तकरीबन 40 हेक्टेयर जमीन पर इस प्रोजेक्ट का काम शुरू किया जा रहा है। देश के विकास को लेकर अच्छी बात है। और अगली बड़ी खबर देखिए, अब शहीदों के नाम से जाने जाएंगे पंजाब के 10 जिलों के 17 सरकारी स्कूल। दरअसल पंजाब के कैबिनेट मंत्री ने कहा कि संगरूर जिले के 4 स्कूलों के नाम बदलकर स्वतंत्रता संग्रामियों और शहीदों के नाम पर रखे गए। इसी तरह से पंजाब राज्य के अंदर लगभग 10 जिलों के 17 सरकारी स्कूलों के नाम बदले जाएंगे और उनको जो पुराने स्वतंत्रता सेनानी शहीद हुए हैं हमारे देश के, उनके नाम पर रखा जाएगा, है ना। और चलिए अगली बड़ी खबर देखिए, हमारे देश में डिजिटल इंडिया कार्यक्रम को पूरे छह साल हो चुके हैं और इस मौके पर पेटीएम कंपनी जो है ना, उसने पूरे 50 करोड़ रुपए का कैशबैक शुरू किया। आपको इस ऑफर का फायदा कैसे मिलेगा, तो दरअसल मैं आपको बता दूं, देश में डिजिटल इंडिया के छह साल पूरे होने के मौके पर पेटीएम का कहना है दोस्तों कि वो अपने सभी ग्राहकों के लिए और जितने भी व्यापारी भाई लोग इससे जुड़े हुए हैं उनके लिए 50 करोड़ रुपए जो है कैशबैक के रूप में वापस उनको बांटेगी। अब पेटीएम कंपनी जो है ना, हर तरह के लेन देन पर आपको कैशबैक देगी, फिर चाहे आप मोबाइल में रिचार्ज कर रहे हो या किसी को पैसा ट्रांसफर कर रहे हो, पेटीएम आपको कैशबैक ऑफर देगी कुछ न कुछ बोनस के रूप में। ये कार्यक्रम कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में विशेष अभियान के साथ देश भर के तकरीबन 200 जिलों में शुरू किया जाएगा। तो ये इस तरह की पेटीएम की प्लानिंग है दोस्तों। कुल मिलाकर के 50 करोड़ रुपए जो पेटीएम रिवर्स कैशबैक देने वाले हैं। ओके, और चलिए अगली बड़ी खबर देखिए, इस राज्य में हेड्स फ्री डिवाइस से अगर आप फोन पर बात करते हैं तो फिर कार्रवाई होगी। जी हाँ, दरअसल ये एक नया नियम है। मोटर वाहन विभाग ने भी ड्राइवरों को सलाह दी है कि वे वाहन चलाते समय फोन पर चैट करने के लिए ब्लूटूथ डिवाइस का उपयोग न करें। इसके बावजूद बहुत से लोग वाहन चलाते समय ब्लूटूथ की मदद से फोन पर बात करते हैं, तो इसको लेकर नया आदेश जारी हो चुका है। अब दोस्तों केरल राज्य में पुलिस ने वाहन चलाते समय फोन पर बात करने के लिए हैंड्स फ्री डिवाइस का उपयोग करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई करने के आदेश जारी कर, क्योंकि एक्सीडेंटल केस यानी कि दुर्घटनाओं के मामले ज्यादा बढ़ते जा रहे हैं और इसी को लेकर ये केरल पुलिस ने एक नया अभियान शुरू किया। सो प्लीज बी केयरफुल, ध्यान रखें दोस्तों, ड्राइविंग करते दौरान किसी भी तरह से ब्लूटूथ या हेडफोन ईयरफोन वगैरह लगा करके फोन पर बातचीत ना करें, इससे आपका ध्यान भटक सकता है और सड़क हादसे बढ़ते हैं। ओके, और अगली बड़ी खबर देखिए, 26 जुलाई से मानसून सत्र शुरू होने जा रहा, अवैध खनन कार्य पर 25 गुना अब जुर्माना लगेगा। Bihar में कैबिनेट की मीटिंग हुई और कुछ इस तरह के महत्वपूर्ण फैसले Bihar कैबिनेट की मीटिंग में लिए गए। जी हाँ, कल ही सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की एक बैठक हुई Bihar में और कई अहम फैसलों पर निर्णय लिया गया। एक तो अवैध खनन और रेत वगैरह के जो ब्लैक में बहुत ज्यादा मामले पकड़े जा रहे हैं, तो इसको लेकर जुर्माने को सीधा 25 गुना बढ़ा दिया ताकि अब ये ब्लैक में अवैध खनन के काम कम हो सकेंगे। और भी कुछ ज्यादा जानकारी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। और चलिए अगली बड़ी खबर देखिए दोस्तों, किसान भाई लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में कुछ बदलाव किए जा रहे हैं जिससे कि ज्यादा से ज्यादा किसानों को फायदा पहुंचा जा सके। इसके लिए एक खास अभियान भी शुरू किया जा रहा है। दरअसल सरकार ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के दायरे को बढ़ाने के लिए, यानी कि इस योजना से अधिक से अधिक किसानों को जोड़ने के लिए एक विशेष अभियान शुरू किया है। इस महीने की पहली तारीख से एक सप्ताह का अभियान खरीफ 2021 सत्र के नाम से चलाया जा रहा है और इस अभियान के तहत देश भर के तकरीबन जो पिचहत्तर पिछड़े हुए जिले हैं उन पर खास फोकस किया जाएगा, जहां ये फसल बीमा की योजना की पहुंच कम है और वहां पर किसानों को इसका उद्देश्य बताया जाएगा और अभियान के तहत ज्यादा से ज्यादा किसानों को इस योजना से जोड़ा जाएगा, है ना। अगली बड़ी खबर देखिए, यमुना अथॉरिटी इस मॉडल पर बना रही है तीन बिजली स्टेशन। अब आपको तीस साल तक परेशानी नहीं होगी। दरअसल यमुना अथॉरिटी का यह दावा है कि ये बिजली स्टेशन बनने के बाद आने वाले तीस साल तक बिजली को लेकर किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं आएगी। जेवर एयरपोर्ट के चलते यमुना अथॉरिटी के इंडस्ट्रियल और कॉमर्शियल एरिया में हर रोज एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च हो रहा है। हाल ही में UP सरकार ने टेक्सटाइल पार्क की घोषणा की है। फ्लेटेड फैक्ट्री कंसेप्ट के चलते ये एरिया मेडिकल डिवाइस का भी एक बड़ा हब बनने जा रहा है और ऐसे में बिजली सप्लाई को लेकर भी किसी भी तरह की कोई परेशानी न आए, रेजिडेंस हो या फिर इंडस्ट्रियल या कॉमर्शियल एरिया, सभी को बिना रुकावट अब 24 घंटे बिजली मिलती रहेगी इस एरिया में, क्योंकि यमुना अथॉरिटी तीन बड़े बिजली स्टेशन बनाने जा रहे हैं, ग्रिड वगैरह जो होते हैं ना वैसे। अच्छा, अगली बड़ी खबर देखिए, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत जी ने इस्तीफा दे दिया है। राजभवन से वो इस्तीफा देकर बाहर निकले। उत्तराखंड की राजनीति पर अब सियासी संकट छा रहा है। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत जी ने राज्यपाल को इस्तीफा सौंप दिया और राज्य में सबसे कम सिर्फ 115 दिन ही रहे ये मुख्यमंत्री। 20 साल के इतिहास में उत्तराखंड में आठ मुख्यमंत्री रह चुके हैं। आपको बता दूं, 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड को एक अलग राज्य बनाया गया। तीरथ सिंह रावत ने 10 मार्च 2021 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली और उत्तराखंड में पांच साल का कार्यकाल पूरा करने वाले एन डी तिवारी इकलौते मुख्यमंत्री रहे हैं। ये तो राज्य को लेकर कुछ खास पॉइंट्स बातें नहीं। और बाकी मैं आपको बता दूं, तीरथ सिंह रावत जी ने इस्तीफा क्यों सौंपा है, तो कुछ कानूनी और संवैधानिक दांव पेच के चलते इन्होंने ये छोड़ा है, क्योंकि दोस्तों इनको वापस उपचुनाव करा के छह महीने के अंदर अंदर विधानसभा का सदस्य बनना ज़रूरी था, तभी ये सीएम के पद पर रह पाते। लेकिन अभी क्योंकि विधानसभा चुनाव के एक साल से भी कम रह चुके हैं और इसलिए उपचुनाव नहीं हो सकते हैं तो ये कुछ मसला चल रहा है। और बाकी अब उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन बन सकते हैं, इसको लेकर मैंने आपको कल शाम को dls news के ऊपर एक वीडियो में भी बताया था तो चेक कर लीजिएगा अगर आप भी राजनीतिक खबरों में इंटरेस्ट रखते हैं तो। ओके, फ़िलहाल अपन बात करें अगली बड़ी खबर में देखिए, दालें अब और भी ज़्यादा सस्ती होगी, क्योंकि जमाखोरी पर लगाम लगाने के लिए सरकार ने स्टॉक लिमिट भी लागू कर दी है। कहने का मतलब ये दोस्तों कि केंद्रीय खाद्य एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय की ओर से एक आदेश जारी कर दिया गया और इसके मुताबिक दाल का स्टॉक एक लिमिटेड क्वांटिटी तक ही रख पाएँगे ये व्यापारी वगैरह, है ना। अब यहाँ पर जो कानून बना उसके मुताबिक थोक विक्रेता अधिकतम 200 टन दाल का स्टॉक रख पाएँगे, इससे ज़्यादा नहीं रख पाएँगे। वहीं रिटेल विक्रेता जो है ना, ये स्टॉक लिमिट पाँच टन तक रख सकते हैं। तो दाल का स्टॉक जब जमा नहीं होगा तो कालाबाजारी नहीं होगी, वरना ऐसे तो दोस्तों पर्टिकुलर किसी एक दाल को, यानी कि मान लीजिए उड़द दाल हो गई या चना दाल हो गई, किसी एक चीज़ को पूरे देश भर से कोई एक ही व्यापारी खरीद लेगा, फिर तो वो मोनोपोली चलाएगा कि इसकी रेट इतनी बढ़ा दी वगैरह वगैरह, है ना। तो ऐसी परिस्थितियाँ देश के सामने नहीं आई, इसलिए सरकार पहले से स्टॉक लिमिट लागू करके रखी है है ना। और इससे कुल मिलाकर के दालें अब और भी ज़्यादा सस्ती होगी। और चलिए अगली बड़ी खबर देखिए, IT hardware की पीएलआई स्कीम को मंजूरी मिल चुकी है और इसके चलते लावा और डेल समेत देश विदेश की चौदह कंपनियों के आवेदन को मंजूरी दी गई है। और इस सरकार के इस फैसले से छत्तीस हज़ार से भी ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे IT company जो है ना, अब हमारे भारत में आकर के वो अपना आशियाना बना रही है, प्रोडक्शन यूनिट्स यहाँ पर लगा रही है। तो ज़ाहिर सी बात है भारत के लोगों को इसका रोज़गार का फ़ायदा सीधा मिलेगा। अच्छी पहल है। अगली खबर देखिए दोस्तों, मुंबई सेंट्रल निजामुद्दीन अगस्त क्रांति एक्सप्रेस ट्रेन आज से चलने शुरू होने जा रही है। कोटा से आज अन्य चार ट्रेनें भी शुरू होंगी और बाकी ये अगस्त क्रांति एक्सप्रेस ट्रेन जो है ना तीन जुलाई से फिर से शुरू होने जा रही है। ओके, रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर है। अगली खबर देखिए दोस्तों, अब कांग्रेस भी बजाएगी थाली। सात जुलाई से लेकर सत्रह जुलाई तक महँगाई के खिलाफ चरणबद्ध राज्यव्यापी आंदोलन करने जा रही है कांग्रेस पार्टी और इसके जनप्रतिनिधि पांच किलोमीटर तक साइकिल वगैरह भी चलाएँगे। अब ये कांग्रेस बगावत कर रही है। पेट्रोलियम पदार्थों के मूल्य को बढ़ते देखकर कांग्रेस राष्ट्रव्यापी आंदोलन छेड़ने जा रही है। Bihar प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा का कहना कि सात जुलाई से लेकर सत्रह जुलाई तक केंद्र सरकार के खिलाफ और महँगाई बढ़ने के खिलाफ राज्य व्यापी विरोध प्रदर्शन किया जाएगा और इस प्रदर्शन को पूरे देश में बढ़ाया जाएगा। इस प्रदर्शन के बीच थाली बजाकर विरोध का प्रदर्शन किया जाएगा। तो ये कुछ पॉलिटिक्स की बातें चल रही हैं और साथ ही फ़िलहाल देखिए आप अगली बड़ी खबर दोस्तों, टेक्नोलॉजी को लेकर कुछ खबर मैं आपको बता दूँ तो देखिए ट्विटर में भी आपको इंस्टाग्राम जैसे दो शानदार फीचर्स मिलने जा रहे हैं नए अपडेट में। आने वाले दिनों में आपको इंस्टाग्राम की तरह क्लोज फ्रेंड्स या ट्रस्ट फ्रेंड्स जैसे feature micro blogging platform Twitter पर भी मिलेंगे। ट्विटर इन दोनों ही फीचर्स की टेस्टिंग कर रहा है। इन दोनों फीचर्स का फ़ायदा ये होगा दोस्तों कि इस ऑप्शन के साथ की गई पोस्ट सेलेक्टेड या क्लोज या जिन लोगों पर आप भरोसा करते हैं ना, उन्हीं को देखेगी, बाकी दूसरे लोगों को नज़र नहीं आएगी। तो ये आप सेलेक्टेड पीपल के लिए उस पोस्ट को कर पाएँगे, है ना।
अच्छा, वहीं एजुकेशन पर बड़ी खबर देखिए, पीटीईटी एग्जाम की लास्ट डेट को एक बार फिर से बढ़ा दिया। अब 6 जुलाई तक कर सकते हैं फॉर्म अप्लाई और अब नहीं बढ़ेगी लास्ट डेट, क्योंकि राज्य भर में लगभग साढ़े पांच लाख फॉर्म जो भरे जा चुके हैं। दरअसल यहाँ पर बात हो रही है राजस्थान राज्य की बीएड कॉलेजों में प्रवेश के लिए जो प्री टीचर्स ट्रेनिंग टेस्ट है यानी कि पीटीईटी का जो एप्लीकेशन फॉर्म डेट है उसको बढ़ा दिया और 6 जुलाई कर दिया। आप भी अगर पहले फॉर्म नहीं भर सके तो अभी भी आपके पास लगभग 3-4 दिन का मौका है, तब तक आप 6 जुलाई से पहले पहले अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये बात। और चलिए अगली खबरों में दोस्तों नजर डालते हैं आज के मौसम समाचार पर। तो देखिए अपडेट आप, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों में लू का कहर अभी भी जारी है और मौसम विभाग का तो कहना दोस्तों कि 7-8 जुलाई तक आप राहत की उम्मीद भी ना करें। आईएमडी यानी कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने कहा कि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तरी राजस्थान, उत्तर प्रदेश और उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश में अगले 48 घंटों तक लू चलने की संभावना जाहिर की है। और साथ ही ये भी कह दिया कि देश के इन क्षेत्रों में रहने वाले लोग अभी भी भीषण गर्मी से राहत की उम्मीद ना करें 7-8 तारीख तक, है ना। हालांकि Weather अपडेट ये भी आ रहा कि राजधानी दिल्ली वाले लोगों को तपती गर्मी से राहत मिल सकती है, क्योंकि अगले 2 दिन में दिल्ली में बारिश होने की संभावना है। वहीं देखिए मानसून 2 सप्ताह से अटका पड़ा है। उत्तर भारत में 7 डिग्री पारा चढ़ चुका है। राजधानी दिल्ली में तो गर्मी ने 90 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। पाकिस्तान से आने वाली गर्म हवाओं ने ही वातावरण का टेम्परेचर जो है, तापमान वो बढ़ा कर रखा है। अच्छा, संपूर्ण भारत का आज 3 जुलाई 2021 का मौसम पूर्वानुमान आखिर क्या कहता है, तो आपको बता दूं अगले 24 घंटों के दौरान दोस्तों पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम के कुछ हिस्सों में, मेघालय, Bihar, तेलंगाना के कुछ हिस्सों में, तमिलनाडु, केरल, तटीय कर्नाटक और तटीय आंध्र प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश भी आपको देखने को मिल सकती है। उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पूर्वी मध्य प्रदेश, पश्चिम हिमालय और उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में, झारखंड में भी हल्की फुल्की बारिश हो सकती है। दक्षिण गुजरात, मध्य महाराष्ट्र और आंतरिक कर्नाटक में भी बारिश की संभावना है। बाकी तो पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तरी राजस्थान और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में तो धूल भरी आंधियां चलती रहेगी, धूल उड़ते रहेंगे अगले 6-7 दिन तो और, है ना। वही बात करें सराफा बाजार में सोने चांदी के रेट को लेकर खबर देखिए आप कि सोने की कीमत में 8,000 से ज्यादा की गिरावट देखी गई है। सोने चांदी का अभी का ताजा रेट क्या चल रहा है, तो अभी जो सप्ताह निकला दोस्तों, साप्ताहिक रेट में गिरावट के बाद सोना लगभग आठ हजार रुपए तक सस्ता हुआ है। आज भी सोने के रेट में दो सौ इक्यावन रुपए की बढ़ोतरी के बाद अभी सोने का रेट चल रहा है छियालीस हजार छह सौ पंद्रह रुपए प्रति दस ग्राम। वहीं बात करें चांदी की, तो चांदी में दो सौ छप्पन रुपए की गिरावट के बाद अभी चांदी का रेट अड़सठ हजार चार सौ अट्ठावन रुपए प्रति किलोग्राम चल रहा है। ओके, तो ये रहा आज का gold and silver price today news. और आइए दोस्तों अब नजर डालते हैं देश में कोरोना वायरस से संबंधित कुछ बड़ी खबरों पर। देखिए तमिलनाडु राज्य में लॉकडाउन को 12 जुलाई तक बढ़ा दिया गया। रेस्टोरेंट में खान पान की इजाजत होगी, हालांकि कुछ और गाइडलाइंस भी इसमें जारी की गई, कई तरह की छूट दी गई है, लेकिन तमिलनाडु सरकार ने राज्य में कोरोना वायरस संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए लॉकडाउन को 12 जुलाई तक एक सप्ताह के लिए बढ़ा दिया। वहीं वैक्सीनेशन प्रोग्राम को लेकर एक नई पहल देखिए, महाराष्ट्र में घर घर जाकर होगा वैक्सीनेशन। पुणे से इस प्रोजेक्ट की शुरुआत होने जा रही है और इसका सबसे बड़ा फायदा तो आपको भी पता ही होगा, बुजुर्गों और दिव्यांग लोगों को मिल पाएगा, क्योंकि उनके घर जाकर के अगर प्रशासन वैक्सीन लगाएगा ना तो उनको बाहर आने जाने में वैसे ही प्रॉब्लम परेशानी रहती है, तो ये दिक्कत नहीं आएगी, है ना। अच्छा, अगली खबर देखिए दोस्तों, 5 जुलाई से मल्टीप्लेक्स, सिनेमा हॉल वगैरह ये सब कुछ खुलने जा रहे हैं। UP में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अनलॉक फाइव शुरू कर दिया और इसी के तहत UP में लॉकडाउन में बड़ी राहत दी गई है। पांच जुलाई से सिनेमा हॉल, जिम और स्टेडियम भी खुल जाएंगे। गांव और कस्बों में हेल्थ एटीएम लगाए जाएंगे। कुछ खास पॉइंट्स भी आप देख सकते हैं कि महामारी से राहत के बीच खत्म होंगी अब कुछ बंदिशें। टीम नाइन की बैठक के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। हालांकि अभी भी वीकेंड लॉकडाउन शनिवार और रविवार को जारी रहेगा। अब तक पांच करोड़ से ज्यादा लोग कोविड टेस्ट करा चुके हैं UP में और अब तक तीन करोड़ से ज्यादा लोग कोरोना का टीका भी लगवा चुके हैं UP में। ओके, अगली बड़ी खबर देखिए दोस्तों, यूएई का बड़ा फैसला है, अपने नागरिकों के लिए भारत और पाकिस्तान समेत चौदह देशों की यात्रा पर प्रतिबंध लगा दिया। दरअसल संयुक्त अरब अमीरात जो है ना, उसने कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रकोप को और खास करके आजकल जो ये डेल्टा प्लस वेरिएंट चल रहा है, इसके बढ़ते माहौल को देखते हुए चौदह देशों की यात्रा पर प्रतिबंध लगा दिया, जिसमें भारत और पाकिस्तान भी शामिल है। वहीं देखिए राजस्थान राज्य ने भी दूसरे शहरों के लिए फ्लाइट कनेक्टिविटी को बंद कर दिया। कोरोना संक्रमण थमने के बाद भी हालात नहीं सुधर रहे। जयपुर, उदयपुर, जोधपुर सहित सभी शहरों से गायब हुई इंटर स्टेट कनेक्टिविटी। उड़ान पर मानो क्वारंटीन लग चुका है और ऐसे में अब राजस्थान में भी ये फ्लाइट्स कनेक्टिविटी को बंद कर दिया दूसरे शहरों के लिए। वहीं खबर देखिए आप, कोरोना के बेहद खतरनाक दौर में चल रही है दुनिया। ग्यारह सौ करोड़ वैक्सीन डोज की आवश्यकता है, ये कहना है डब्ल्यू एच ओ के चीफ टेड्रोस अदनोम घेब्रेयेसस की तरफ से कहा गया दोस्तों कि कोरोना का जो डेल्टा प्लस वेरिएंट चल रहा है ना, इसके रूप में और भी ज्यादा परिवर्तन यानी कि बदलाव हो रहा है और ये वेरिएंट अपने आप में ज्यादा विकसित हो रहा है और ये कई देशों में फैल चुका है। आपको पता होगा मैंने एक दो दिन पहले खबर बताई थी कि अब तक तकरीबन अठानवे से भी ज्यादा देशों में दुनिया में जो डेल्टा प्लस वेरिएंट के मामले देखे गए हैं, राइट। तो डब्ल्यू एच ओ प्रमुख का भी यही कहना है कि मैंने पहले ही दुनिया भर के नेताओं को ये सुनिश्चित करके आग्रह कर दिया कि अगले साल तक, अगले साल में इस समय तक सत्तर प्रतिशत लोगों को सभी देशों में टीकाकरण करा लेना चाहिए, यानी कि सेवेंटी परसेंट लोगों का तो वैक्सीनेशन हो ही जाना चाहिए, तभी हम कोविड के खिलाफ लड़ाई लड़ पाएंगे, क्योंकि ये डेल्टा प्लस वेरिएंट बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। देखिए कर्नाटक में भी एंट्री के लिए आरटी पीसीआर सर्टिफिकेट को जरूरी कर दिया। केरल के यात्रियों के लिए खास करके कड़े नियम लागू होंगे। कर्नाटक राज्य में शामिल होने के लिए आपको आरटीपीसीआर टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट चाहिए होगी, है ना। अच्छा, वही खबर देखिए दोस्तों, Bihar राज्य में भी पटना एम्स ने डेल्टा प्लस वेरिएंट को लेकर अलर्ट जारी किया। डेल्टा प्लस की ट्रैकिंग के लिए हर मरीज की जेनेटिक जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जाए, क्योंकि आरटीपीसीआर में ये पकड़ में ही नहीं आ रहा। नया स्ट्रेन मिलते ही एरिया को लॉक कर दिया जाए। नए वेरिएंट डेल्टा प्लस को लेकर Bihar राज्य सरकार ने भी सख्त नियम कानून कायदे लागू कर दिए। इसके कुछ सिम्टम्स मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों कि कोरोना का जो ये नया वेरिएंट है ना, इसके लक्षण क्या है। संक्रमित व्यक्ति के सिर में दर्द होता है, नाक से पानी आ सकता है, गले में खराश होती है और कम समय में अगर आप सीरियस हो जाते हैं, मरीज पेशेंट सीरियस हो जाता है, चिड़चिड़ा ज्यादा रहता है, गुस्से ज्यादा रहता है, तो समझ लो डेल्टा प्लस वेरिएंट उसको हो सकता है। अच्छा, भारत में आज के ताजा कोविड डेटा यानी कि कोरोना के आंकड़ों की बात करें ना, तो देखिए चार लाख से ज्यादा मौतों वाला तीसरा देश बन चुका है भारत दुनिया का, और सबसे ज्यादा प्रभावित देशों से हालात हालांकि भारत में काफी बेहतर चल रहे हैं। पिछले चौबीस घंटों की बात करें तो तैंतालीस हजार छह सौ चालीस लोगों की पिछले चौबीस घंटों में नए संक्रमित रिपोर्ट आई और पिछले चौबीस घंटों में सात सौ लोग भारत में कोरोना के चलते मारे गए। अभी भारत में कुल मरने वालों की संख्या का आंकड़ा चार लाख एक हजार पहुंच चुका है, जबकि एक्टिव केस की संख्या चार लाख नब्बे हजार चल रही है। पांच लाख से कम एक्टिव केस हो चुके हैं। ये राहत की बात है, है ना। और चलिए अगली बड़ी खबर देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य में सात लाख पेंशनर्स को बड़ी राहत दी गई है। छत्तीसगढ़ से जुड़ी बीस साल पुरानी धारा उनपचास हटने जा रही है और इससे दो राज्यों को फायदा होगा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के तकरीबन सात लाख पेंशनर्स के महंगाई यानी कि डीआर जैसे मामले जो छह महीने से लेकर साल भर तक अटके हुए हैं, ये अब ना अटकेंगे, क्योंकि इसके लिए राज्य सरकार विलीनीकरण की धारा उनपचास को खत्म करने जा रही है। तो ये कुछ मसला है, जानकारी आप देख सकते हैं। अच्छा अगली खबर देखिए दोस्तों, बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया जो हाल ही में पबजी का कॉपी लॉन्च हुआ था, ये अब सभी एंड्रॉइड यूजर्स के लिए अवेलेबल हो चुका है। हालांकि आईओएस पर अभी आपको कुछ और इंतजार करना पड़ेगा, यानी कि एप्पल के जो फोन वगैरह है ना, उनमें अभी ये बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया नहीं आया, जबकि प्ले स्टोर पर आपको इसका अपडेटेड वर्जन देखने को मिल जाएगा और अब हर कोई इसे डाउनलोड करके चालू कर सकता है, ठीक है ना, कॉमनली रिलीज हो चुका है। चलिए अगला अपडेट देखिए, एलोन मस्क ने नई क्रिप्टो करेंसी बेबी डोगे को लेकर ट्वीट किया कल ही और इसकी कीमत कल ही दुगुनी हो गई। डोगे कॉइन के जैसे ही ये बेबी डोगे भी एक क्रिप्टो करेंसी है, जैसे बिटकॉइन वगैरह है ना वैसे। अच्छा वही खबर देखिए दोस्तों, ग्लोबल मिनिमम टैक्स की प्लानिंग चल रही है। दरअसल अब दुनिया भर में एक कॉमन टैक्स लागू किया जा रहा है, जिसमें भारत सहित 130 देश जो है ना ये टैक्स रेट का नया सिस्टम अपनाने के लिए तैयार है। हर साल डेढ़ सौ अरब डॉलर का अतिरिक्त टैक्स रिटर्न मिलेगा। इससे बात कुछ यूं है कि भारत, चीन और स्विट्जरलैंड सहित दुनिया के 130 देशों ने न्यूनतम 15 प्रतिशत का ग्लोबल कॉर्पोरेट टैक्स रेट लगाने के प्रस्ताव का समर्थन किया। यह ऐलान अमेरिका के वित्त मंत्री जेनेट एलेन और organisation for economic cooperation and development यानी कि ओईसीडी ने किया। ओईसीडी के मुताबिक न्यूनतम कर की नई व्यवस्था लागू होने से दुनिया भर के देशों को हर साल 150 अरब डॉलर का अतिरिक्त टैक्स मिलेगा। तो ये दोस्तों कुल मिलाकर के दुनिया भर में एक ग्लोबली मिनिमम टैक्स लागू करने की प्लानिंग चल रही है अलग अलग देशों की, ठीक है ना। देखते हैं आगे इस पर और क्या अपडेट आता मैं आपको बता दूंगा dls news चैनल के माध्यम से। फिलहाल दोस्तों ये आज की तमाम बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, headlines news का अपडेट वीडियो यहीं फिनिश होता है। आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि इनकम टैक्स रिटर्न जमा कराने के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट होना जरूरी होता है, तभी हम भारत में इनकम टैक्स रिटर्न भर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों भारत सरकार का कौन सा डॉक्यूमेंट मैंडेटरी यानी कि आवश्यक होता है, कमेंट करके बताइए मुझे। जो लोग इसका सही जवाब इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में देंगे ना, वो रैंडमली सेलेक्ट होने पर जीत सकते हैं हमारी dls news टीम की तरफ से एक शानदार सरप्राइज गिफ्ट, जो कि गिव अवे के रूप में आप तक पहुंचा दिया जाएगा। इसी के साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करना, शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और WhatsApp पर। और हाँ, आप हमारे चैनल dls news को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी जरूर दबा देना ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स तुरंत आपके मोबाइल पर मिलते रहेंगे। ख्याल रखिएगा आप अपने आप का, अपने परिवार का भी। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।